तो दोस्तों, सुपरहिट फिल्म शोले के कुछ महीने पहले यानी 1 जनवरी 1975 को जब yashchopra की फिल्म दीवार रिलीज हुई तो उसके पहले amitabh bachchan की फिल्म जंजीर सुपरहिट हो चुकी थी। हालांकि निर्माता गुलशन राय पहले इस फिल्म में उस समय के सुपरस्टार राजेश खन्ना को लेना चाह रहे थे, पर yashchopra के कहने पर उन्होंने फिर amitabh bachchan को ले लिया। इससे पहले गुलशन राय राजेश खन्ना को दाग में लेकर फिल्म हिट करा चुके थे और yashchopra भी राजेश खन्ना, ऋषि कपूर की जगह नवीन निश्चल और मां के लिए वहीदा रहमान को या फिर निरूपा राय को लेना चाह रहे थे, पर yashchopra ने सोचा कि अगली फिल्म कभी कभी में अमिताभ की जोड़ी वहीदा रहमान के साथ है तो फिर दर्शक उन्हें इस फिल्म में अमिताभ के साथ जोड़ी के तौर पर स्वीकार नहीं कर पाएंगे, इसलिए फिर उन्होंने इस आइडिया को ड्रॉप कर दिया। इसके बाद ये रोल फिर वैजयंती माला के पास गया, पर उन्होंने भी ये फिल्म करने से मना कर दिया। फिल्म में परवीन बॉबी का रोल भी एक आदर्श अभिनेत्री का नहीं रखा गया, क्योंकि मामला डॉन से जुड़ा था। पहली बार फिल्म में अभिनेत्री को नए तरीके से पेश किया गया। फिल्म में कई तरह के नए प्रयोग किए गए। इस फिल्म के आने पर दर्शकों के मन में अमिताभ के प्रति दीवानगी का जादू सिर चढ़कर बोलने लगा। तो दोस्तों, उस समय amitabh bachchan शोले की भी शूटिंग कर रहे थे। इस फिल्म के लिए भी उन्होंने खूब मेहनत की। कभी मुंबई तो कभी बेंगलोर में वह रहते थे, क्योंकि उस समय दोनों फिल्मों की शूटिंग एक साथ चल रही थी। तो दोस्तों, इस दौरान एक दिन अचानक से अमिताभ को अस्थमा का अटैक पड़ गया, तो उनके साथ फिल्म में काम कर रहे shashikapoor ने उनकी मौके पर पूरी मदद की। इस बात का जिक्र अमिताभ ने कई मौके पर किया और कहा कि उस दिन shashikapoor साहब ना होते तो आप लोगों के सामने शायद मैं ना होता। इसके बाद अमिताभ ने तय किया कि वे जोड़ी वाली सारी फिल्में shashikapoor के साथ ही करेंगे। फिर इसके बाद उन्होंने सुहाग, सिलसिला, शान, नमक हलाल, काला पत्थर और अजूबा समेत कई फिल्में साथ में की। amitabh bachchan, shashikapoor, Parveen Bobby, Neetu Singh और निरूपा राय के ज़बरदस्त अभिनय से सजी फिल्म दीवार का हर डायलॉग दर्शकों के दिल को छूने का काम किया। salimjaved की जोड़ी के हर एक डायलॉग को सुनकर दर्शकों को ऐसा लगा कि मानो उनके मन की बात पर्दे के कलाकारों की तरफ से कही जा रही हो। इन डायलॉग्स में मेरा बाप चोर है, आज मेरे पास बंगला है, गाड़ी है, बैंक बैलेंस है, तुम्हारे पास क्या है? मेरे पास माँ है, मैं आज भी फेंके हुए पैसे नहीं उठाता। ये चाबी अपनी जेब में रख ले पीटर, अब ये ताला मैं तेरी जेब से चाबी निकाल कर ही खोलूँगा।
पीटर, तुम मुझे वहाँ ढूंढ रहे हो और मैं तुम्हारा यहाँ इंतज़ार कर रहा हूँ। फिल्म की कहानी उस दौर के डॉन हाजी मस्तान के जीवन पर आधारित कहानी थी, जो बचपन में बेहद मुसीबतों के साथ रहता है। फिल्म का काफ़ी हिस्सा 1961 में दिलीप कुमार अभिनीत फिल्म गंगा जमुना से मिलता जुलता दिखा तथा कुछ हिस्सा मदर इंडिया से भी लिया गया था। निरूपा रॉय ने भी बदलते दौर के अनुसार मां का रोल किया। मंदिर के बाहर वाले सीन को amitabh bachchan ने 15 रीटेक लिए थे और दृश्य रियल लगे, इसके लिए यूनिट के सभी लोगों को बाहर कर दिया गया। और ख़ास बात यह थी कि मंदिर के बाहर बोले गए डायलॉग salimjaved ने नहीं लिखे थे, बल्कि amitabh bachchan के मन में जो आया वो उन्होंने बोल दिया। और दोस्तों, इस फिल्म से जुड़े कई किस्सों की चर्चा अक्सर फिल्म इंडस्ट्रीज में होती रहती है। ऐसा ही एक किस्सा सदी के सुपरस्टार amitabh bachchan से जुड़ा हुआ है। दरअसल हुआ यूं कि फिल्म की शूटिंग के लिए निर्देशक yashchopra ने अमिताभ के लिए एक शर्ट सिलवाई थी, पर जब वह शर्ट सिलकर आई तो उस शर्ट का एक हिस्सा छोटा था और दूसरा हिस्सा काफ़ी बड़ा था और सेट तैयार था और यूनिट के सारे सदस्य भी वहां मौजूद थे। ऐसे में yashchopra ने अमिताभ से कहा कि समय खराब ना करो और इस शर्ट के दोनों हिस्सों को एक गांठ में बांध लो। और फिर क्या था, फिल्म रिलीज हुई तो अमिताभ की शर्ट की यह स्टाइल एक फैशन का रूप ले चुकी थी। तो दोस्तों, ये थी deewar फ़िल्म से जुड़ी कुछ जानकारी। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। थैंक।